So in India, when you got married, they tied Mangal Sutram to you.
तो भारत में जब आपकी शादी हुई, आपको मंगलसूत्र पहनाया गया। मंगलसूत्र का मतलब ये एक पवित्र धागा है। अगर इसे सही तरीके से किया जाए, इस धागे को खास तरह से बनाया जाता है। अगर आपको याद ना हो, दरअसल हर साल आपको इस मंगलसूत्र को बदलना होता है। क्या आप जानते हैं? हम्म? अब ऐसा नहीं होता, क्योंकि अब ये एक सोने की मोटी चेन है। इसे कच्चे सूत के धागे से खास तरह से बनाया जाता था, या ये कच्चे रेशम का धागा होता था।
So that
इसके पीछे एक पूरा विज्ञान है, एक पूरा तरीका है अपनी ऊर्जाओं को लाभदायक तरीके से उपयोग करने का, जो एक तांत्रिक तरीका है, जिसमें खास नाड़ी को, आप नाड़ी जानते हैं? हम इस बारे में बात कर चुके हैं कि बहत्तर हजार नाड़ियाँ होती हैं। आपके सिस्टम से एक विशेष नाड़ी को लिया जाता है और आपके मंगेतर के सिस्टम से एक खास नाड़ी को लिया जाता है और इस धागे को खास तरह से तैयार करके आपको बांधा जाता है।
now
तो जब आपका शारीरिक संपर्क होता है तो यह सिर्फ शरीर का मिलन ही नहीं, बल्कि दो लोगों की ऊर्जाएँ भी ऐसी हो जाती हैं। अब आप इसे तोड़ नहीं सकते। अगर आप इसे तोड़ते हैं तो आपको दोनों लोगों को गंभीर नुकसान पहुंचाना होगा, उन्हें चीर कर अलग करना होगा। शादियाँ इसी तरह की जाती थीं।
they got them married.
बहुत छोटी उम्र में ही उनकी शादी कर दी जाती थी। आठ, नौ, ग्यारह साल की उम्र में ही उनकी शादी हो जाती थी। लेकिन उन्हें आपस में इस तरह से बांधा जाता था कि उन्हें कहीं और देखने का कभी ख्याल भी नहीं आता था। ऐसा विचार ही कभी नहीं आया। आजकल की सोच को यह बहुत डरावना लग सकता है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस स्थिरता से उन्हें इतनी शक्ति मिलती थी कि वो जीवन में जो करना चाहते थे वो उस पर अपना पूरा ध्यान केंद्रित कर सकते थे, क्योंकि इमोशनल इनसिक्योरिटी जैसी कोई चीज ही नहीं होती थी। भारत में यह नई चीज है।
There is simply
इमोशनल इनसिक्योरिटी की बात ही नहीं आती है, क्योंकि आपसी बंधन इतना मजबूत होता है कि किसी के मन में ऐसा ख्याल कभी नहीं आता कि क्या मेरा पति कोई चीज कर रहा है, क्या मेरी पत्नी कुछ और कर रही है। ऐसा ख्याल कभी नहीं आता, क्योंकि उन्हें आंतरिक तौर पर एक खास तरह से बांधा गया है। लेकिन अब ये एक खोखली रस्म बन गई है।
Even now, some of the marriages that
हाल में मैंने जो शादियाँ कराई हैं उसमें हमने उनके साथ यही किया है और उनके बीच के तालमेल का स्तर जबरदस्त है। आप देख सकते हैं कि दो लोग एक बनकर कैसे काम करते हैं और ये कितना शक्तिशाली है। दो लोगों का एक प्राणी की तरह काम करना, ये जबरदस्त शक्ति होती है।
So, uh,
तो कहीं ना कहीं हमें लगा कि दो टांगें इतनी स्थिर नहीं होती, चार टांगें हमेशा ज़्यादा स्थिर होती हैं, तो हमने इन दो दो टांगों को एक साथ बाँध दिया। दो टांगें बहुत, हम साइकिल से कार की तरफ़ क्यों गए? ये ज़्यादा स्थिर है। हालाँकि ये ज़्यादा जगह घेरती है, ज़्यादा महँगी है, ज़्यादा प्रदूषण करती है। फिर भी हम साइकिल की जगह कार चुनते हैं क्योंकि ये ज़्यादा स्थिर है। आपको इसे हर समय बैलेंस नहीं करना पड़ता। शादी भी इसीलिए है, वरना आप हर समय संतुलन बनाते रहते हैं, हर समय आप कुछ खोजते रहते हैं, हर समय आप अपने आसपास के लोगों के साथ भावनात्मक रिश्तों को लेकर असुरक्षित महसूस करते हैं। यह आपको उन चीजों पर ज्यादा ध्यान केंद्रित करने नहीं देता जो आप अपने जीवन में कर सकते हैं।